हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको 2020 की विस्कर अवे ये जापनीज एनिमी मूवे एक्स्प्लेंड करने वाला हूँ इस मूवे में एक लड़की एक लड़के से बहुत ही प्यार करती है पर उलड़का उसे भाव नहीं देता इसी वज़े से वो कैट में करनोट हो जाती है ये magically करनोट होई होती है तो इसका backlash भी उस पर आता है तो क्या कटबड होती है इस मूवे में हम देखेंगे तो चले एक्स्प्लें करता हूँ इस मूवे के जो में गैरेक्टर इसका नाम है मियो मियो एक फेस्टिवल में आई हुए होती है उसकी मदर के साथ वो आई हुए होती है उसकी जो मदर थी वो जब बहुत ही छोटी थी तब उसे छोड़कर चली गई थी पर अब वो जो बड़ी हो चुकी है तो वो वापस मियो के फादर ने एक नहीं शादी कर ली थी उसकी स्टेप मदर भी है तो उसकी मदर अब उसे कह रहे होती है कि तुम्हेरी स्टेप मदर को तुम कहो कि तुम्हें मेरे साथ रहना है तुम मेरे साथ आकर हो मियो उसे पुछती है कि तुम मुझे छोड़कर क्यों चली गई यह जो आद में होता है, एक cat मास्क सेल कर रहा होता है, वो उसे पुछ रहा होता है कि आप थुम्हें ट्राय करना है, इसके बाद हमें directly मियो स्कूल में दिखाई गई है, मियो अपने फ्रेंड से मिलती है और उसे फिर हिनो दे दिखता है, यह वही लड़का होता है, जिसे व और ने सनरैस बोलती है, यानि उसकी दिन की शुरूवात अब नी मिलने के बाद ही हुई उसे यह कड़कर बहुत ही सही लगता। इनोदों का फ्रेंड भी उसे चिलाता है उसे रूखने के लिए बोल रहा होता है पर इनोदों कहता है कि मैं यह नहीं रुख सकता मैं वेट नहीं कर सकता यहाँ से जाने के लिए मियो बहुती रोमेंटिक होती है उसे अलग ही लगता है उसे लगता है कि वो wait नहीं कर सकता उसे मेरे साथ ही रहना है वो अपनी friend को बता रही होती है उसकी friend उसे समझाती है कि वो तुमें ignore करता है वो तुमें interested नहीं है पर मियो यह मानने के लिए ready नहीं होती वो उसे फिर एक किसा सुना थी वो क्या थी है यह जब तुम festival में मेरे साथ नहीं आई थी तब मैं हिनोदो से मिली थी हिनोदो और मैं हमने night spend की थी हिनोदो कह रहा था कि इस world में उसे कुछ भी अच्छा नहीं लगता पर अगर यह world disappear हो गया तो वो भी उसे अच्छा नहीं लगेगा यह जब मियोदो भी मेरे तरह एक romantic है ऐसा उसके friend को कहती है उसकी friend इस पर video नहीं कर पाती है और कहती है कि आओ फिर से इस दुनिया में आओ अपनी imagination world से बहार आओ और फिर यह दोनों घर जाने लग जाते है जब मियोदो घर पर आती है तो उस घर के बाहर एक old lady होती है वो मियोदो से पुछती है क्या तुम्हें वासर से खाना किलाती है यानि कि मियोदो की mother ने उस old lady को पैसे देकर उससे यह पूछने के लिए बोला था मियोदो की step mother यह देखती है और फिर मियोदो घर पर आ जाती है मियोदो की step mother एक teacher होती है वो बहुत ही अच्छी होती, compassionate होती है वो उससे पूछती है क्या तुम्हें आइस्क्रीम विगरा चाहिए मियोदो नहीं बोलती है और फिर वो अपने room में चले जाती है उसे और एक important काम होता है वो फिर वो मास निकालती है जो उस cat man ने उसे उस festival में दिया था उसको पहनने के बाद वो magically cat में गन्रोड हो जाती है और फिर वो हिनोदो से मिलने जा रही होती है हिनोदो जोता है, वो अपने घर पर होता है हिनोदो को अपने grandfather से मिलने जाना होता है वो potry करते है और हिनोदो को भी potry करना बहुत ही अच्छा लगता है हिनोदो की mother जोती होती है, उसे बोलती है कि पहले homework complete करो और फिर अपने granddad की आ जाना हिनोदो कहता है, आज मैं जो homework नहीं है और गर से बाहर निकल जाता है अपनी जो cat होती है, उसे ढोड़ने लग जाता है यही cat हमारी मियो होती है और इस cat का नाम उसने तारो रखा होता है यह उसके old dog का नाम होता है इसलिए वो उसे तारो पुकारता है हिनोदो अपनी mother से परिशान होता है तो अपने granddad को यह कहता है उसके granddad कहता है कि तुम बहुत है talented हो तुमें जादा कुछ worry करने की ज़रूरत नहीं है हिनोदो के बास फिर मियो आती है हिनोदो को लगता है कि यह hungry होगी तो इसके लिए उसके लिए खाना बनाता है मियो भी इसके लिए बहुत ही excited होती है वो फिर उसे बहुत सारा खाना देता है वो कहता है कि मुझे fat cat पसना थी है हिनोदो जो गर पर आता है तो उसकी sister तारो को ढूंड रहे हो थी है उसे लगता है कि वो उसकी cat है पर हिनोदो उसे कहता है कि नहीं यह हमारी cat नहीं है यह मुझे festival मिल ली थी यानि कि मियो जो उसके friend को कह रही थी कि वो festival में हिनोदो के साथ थी तो as a cat या as a taro उसके साथ थी मियो को आज बहुत ही अच्छा लगा होता है हिनोदो के साथ रहे कर जब रात होती है तो अभी भी वो cat ही होती है वहाँ फिर से वो cat आदमी प्रकट हो जाता है वो से कहता है कि यह cat बनना बहुत ही अच्छा है वो से बोल रहा होता है कि अगर तुम permanently cat बनना चाती हो तो तुम्हारा human face मुझे दे दो यह जो human face होता है अगर कोई cat इसे पहन लेगी तो वो human बन सकती है इसलिए उसे मांग रहा होता है मियो इसके लिए ready नहीं होती है उसका plan होता है कि cat बनकर वो हिरोदो को जान लेगी और फिर as a human उसकी girlfriend बन जाएगी इसलिए उसे मना कर देती है जब रात में मियो अपने parents के साथ dinner कर रहे होती है तो वो बहुत जादा खा रहे होती है उसके parents उसे पुछते है कि यह क्या कर रहे हो तो वो कहती है कि hero 2 को fat cats पसन है उसके parents उसे पुछते है कि hero 2 कोन है क्या यह तुमारा boyfriend है तो वो इस सब मना करकर अपने room में चली जाती है नेक्स दिन जब हिरोदो होमवक कर रहा होता है तब as a cat as a taro वो उसे पास आ जाती है हिरोदो के पास आने पर उसे पदा चलता है कि हिरोदो कर अपना lunch खोथी बनाने वाला है हिरोदो तारो को बहुत ही लाइक करता है वो कहते है कि तुमाईरी smell sun की तरह है अब Mio को हिअनोदो का लेंच खाना होता है इसलिए वो कुछ प्लैन बना रहे होती है तभी उससे दो लड़के दिखते है कि जो हिनोदो के बारे में बोल रहे होते है वो कहरे होते है कि ओनोदो की क्रेट्स जादा ही अच्छे हो गई है वह 100% कुछ न कुछ तो चीट कर रहा है इस पर Mio बहुत ही चीट जाती है वह उपर होती है और नीचे वह जब मार देती है इस जब मारने के वज़े से वह जाडियों में गिर जाती है और थोड़ी से हर्ट भी हो जाती है वह उसे कहती है कि Hero बहुत ही मेडिकल हेल्प होते हैं, फिर वह उसे लेकर जाता है, और वह बहुत ही खोछ होती है, और पूरे वर्ल्ड को बताना चाहती है, इसलिए वो चिलाने लग जाती है, हिरोदो भी यह देखकर हसने लग जाता है वो फिर कहती है कि मैंने आज हिरोदो को हसना सिखाया है मियो जब घर पर आती है तो बहुत एक्साइड़ होती है वो फिर से हिरोदो के घर पर आ जाती है हिरोद जब घर पर आता है तो उसकी मदर उसे बात करी होती है उसे कह रहे होती है कि तुम्हारे जो potry है अब हमें sell करना पड़ेगा वो financially इतनी efficient नहीं होती पर हियोदों को यह बहुत ही अच्छी लगती है उसका यह passion होता है उसे बोलना होता है कि उसे यही करना है पर यह वो बोल नहीं पाता वो मिर रात में अपने potry में आकर बेट जाता है वो pot बनाने लग जाता है मियो भी उसके पास आकर बेटती है उसे सब कुछ अपना मन का हाल वो कहता है कि उसे यही करना है पुर्योग बताने पारा वो फिर wonder करता है कि मियो अगर उसके जगा पर होती तो क्या करती मियो आउटस्पोकन होती है उसे जो भी कहना होता है वो कह देती है जो भी करना होता है वो कर देती है उसे लगता है कि अगर मियो उसके जगा पर होती तो वो क्या करती वो wonder कर रहा होता है मियो का अब लगता है कि as a cat वो उसे help नहीं कर पा रही है पर मियो होकर वो उसे help कर सकते है उसे emotional support दे सकते है जब वो घर आ रहे होती है तब cat man फिर से happy हो जाता है वो उसे फिर से पुछता है क्या तुमें cat बनना अच्छा लग रहा है क्या तुम permanently cat बनना चाती हो फिर वो उसे ना कर देती है वो फिर भी उसे शोचने के लिए बोल देता है मियो जब घर पर आती है तो उसके parents उसके लिए चीनते दोती है जब उसके parents उसे देखती है तो वो अपने रूप में नहीं होती तो इसलिए वो डर चुके होते है पर मियो जब घर पर आती है तो उनने कहती है कि मैं रूप टॉप पर थी तो यह वरी करने कोई भी ज़रूद नहीं है मियो फिर डिसाइड करती है कि वो हिरो दो को अपनी feelings का एक letter लिखीगी यह letter वो लिखती है और निक्स दिन classroom में आती है Classroom में आने के बाद वो जो लड़के थे जो हमेशा हिरो दो को परेशान करते है मियों को भी परेशान करते है यह letter उसे चीन लेते है यह letter चीन का यह बहुत ही out loud यह पढ़कर सुनाते है इस letter में लिखा होता है Hero 2 Sunrise उसके लिए बहुत special है उसका दीन अच्छा जाता है और इससे ही actual में उसके दीन की शुरुवात होती है उससे Hero 2 बहुत ही पसंद है उसके बाद इसमें ये भी लिखा होता है कि हम दोनों बहुत ही सेम है Hero 2 जैसे अपनी feelings नहीं बता पाता वैसे Mio भी अपनी feelings नहीं बता पाती ये इस letter में लिखा होता है फिर ये लड़के Hero 2 से अपना सवाल पुछते है Hero 2 Mio को reject कर देता है वो कहता है कि Mio बहुत ही pushy है वो उसके साथ नहीं रह सकता वो उस पर cheat गया होता है वो बोलता है कि तुमने मेरे feelings का खयाल ने रखा और ये letter लिख दिया Hero 2 उसे hit करता है ये कहता है और फिर Mio रोने लग जाती है Mio रोते रोते पाहर निकल जाती है Mio दो अब बहुत ही upset होती है और अपने room में रो रही होती है तभी उसकी step mother वहा आती है उसकी step mother उसे चाय के लिए बुला रही होती है पर Mio उसके लिए मना करती है Mio की step mother अब उसे upset देखकर उसे बात करती है वो कहती है कि तुम्हें हमेशा smile करते नहीं रहना है तुम्हें अगर sad लग रहा है तुम ये जता सकती हो तुम जब मेरे पास होती हो तो pretend करती हो पर तुम्हें pretend करनी कोई भी ज़रूद नहीं मैं समझ सकती हो कि मेरे साथ होना तुम्हारे लिए hard है पर Mio अब उस पर चीर जाती है वो कहती है वो हमेशा में angry रहती हो इसलिए मैं अपनी feelings को दवा देती हो और खुश रहने का try करती हो और तुम मुझे यह भी नहीं रहने दे रही हो फिर यह कहकर वो अपना mask लेती है और balcony से कुच जाती है उसकी मदर उसे ढूनती है उसे वो ढून नहीं पाती है वो अब cat बन चुकी है और hero के पास आ जाती है उसने अब decide किया होता है कि वो as a human उसे हब नहीं कर सकती cat बन कर तो वो उसके पास रह सकती है hero दो के पास वो आती है तो hero दो फिर से उसे smell करता है hero उसे याद आता है कि meo की और इस cat की दोनों की smell से भे है उसी फिर realize होता है कि वो meo से प्यार करता है ये बात अभी मियो को पता नहीं है जब रात होती है तो hero दो के साती हो सोचाती है जब सुबा होती है तो cat man वहाँ जाता है वो से फिर से बुचता है क्या तुम अब ready हो और meo इस बार ready होती है वो अपना human mask वो ही उतार देती है फुरो एक cat man हो से कहता है कि अब तुम हमेशा के लिए cat बन चुकी हो ये जो mask होता है इस mask से वो फिर से human बन सकती है पर ये mask वो लेका जा रहा होता है मियो घर से निकल गई थी और रात भर वो वापस नहीं आई तो उसके parents अब बहुत ही जींतित होते है वो उसे ढूनने के लिए उसके school में आते है हिरो दोसे भी मिलते है हिरो दोसे पुछ थे कि वो तो तुमारी girlfriend थी तुम्हें उसके बारे में क्या पता है या नहीं Hero तो बोलता है कि मुझे उसके बारे में कुछ भी नहीं पता Mio की friend भी कहती है कि इनकी बीच में कोई भी relationship नहीं थी Hero तो को Mio missing हो गई है इसके वज़े से बहुत बुरा लगता है तो अब वो उसे ढूड़ना चाहता है Mio की friend उसे कहती है कि तुम यह मत करो अगर तु Mio को सच मुझ में like करते हो तभी तुमें उसे ढूड़ने जाना चाहिए वरना फिर से उसका heart broke हो जाएगा यह वो नहीं चाहती है फिर वो उसे एक story सुनाती है वो कहती है कि Mio की mother जब उसे छोड़कर चली गई थी तो वो heart broken थी मैं उसके साथ hangout नहीं करती थी क्योंकि मेरी friends मुझे restrict कर रही थी तभी Mio ने मेरी friends यह साथ जगड़ा कर लिया था वो मेरी friendship पाना चाहती थी और फिर वो खुद रोने लग गई थी वो वहाँ से भाग गई थी मैंने ही उसे रोका था वो बहुत ही fragile है हमें उसे समझ लेना चाहिए वो tough है ऐसा pretend करती है पर अपने मन में वो बहुत ही soft है वो हमेशा लोगों को बहुत ही खायल करती है अब हिरोदों को बहुत ही बुरा रगता है जब Mio के parents घर पर आते है तो Mio की mother वहाँ आई हुई होती है वो उनसे बोल रही होती है कि यह तुम्हारी गलती है तो मैं उसे smartphone वगेरा देना चाहिए था यानि कि वो हमसे contact कर सकती थी Mio की step mother और Mio की mother इन तोनों में आफट fight हो चाती है Mio भी cat बन कर यह देख रही होती है पर वो इसे enjoy करती है और फिर वो वहाँ से चले जाती है Mio फिर देखती है कि उसकी friend उसे ढून रही है जब Mio हिरोदो की granddad के पास आती है क्योंकि हिरोदो वहाँ ही आएगा तब हिरोदो की granddad बोलते है कि वो Mio को ढून रहा है हिरोदो भी वापस आता है और अपने granddad को उसे cover करने के लिए बोलता है वो कहता है कि मदर को बता देना कि मैं यहाँ हूँ वहाँ हूँ उसे पता नमत चलने देना कि वो Mio को ढून रहा है Mio को ढूनने के लिए जब वो जा रहा होता है तो Mio as a cat उस पर चल जाती है और वो भी उसके साथ ही चलती है Hero दो ठक जाता है और बेट जाता है वो कहता है कि मुझे इसा उसे treat नहीं करना चाहिए था वो as a person वो बहुत ही गलत है इसा उसे लग रहा होता है पर Mio अब उसे कह रहे होती है कि वो ऐसा कुछ भी नहीं है वो बहुत ही सही है वो अबने friends का, family का बहुत ही खयाल रखता है वो एक compassionate person है वो बहुत ही smart भी है और यह सब वो उसे कह नहीं पाती अब उसे hearing का भी problem आने लग जाता है वो अब cat में पूरी convert हो रही होती है अब human की आवाज उसे सुनाई नहीं दे रहे होती है वो decide कर लेती है कि अब उसे फिर से human बनना है next in में हमें दिखाया गया है कि एक दो दिन अब गुजर चुके है मियो की जगा पर और एक लड़की आ जाती है और वो मियो की तरह pretend करती है मियो का इस face उस पर होता है इसका मतलब है अब मियो का human face किसी cat के पास है वो अब मियो बन कर उसके school में जा रही है उसकी life जी रही है मियो देखकर बहुती डिस्टब होती है मियो के फ्रेण ही notice करते है कि मियो बहुती अलग-अलग रग रग रही है यह जो नई मियो होती है एक class में बहुती पॉपिलर हो जाती है लोगो को हसाती है actual मियो यह देखकर बहुती गुस्सा हो जाती है जब रात होती है तो यह fake मियो फिर से अपने family के पास चले जाती है निक्स दिन यह नई मियो hero 2 को भी propose करती है यह दो इसके लिए मना कर देता है फिर यह जब street में होती है तब मियो उसे मिलती है उसे कहती है कि मुझे face से human बनना है प्लीज मेरी help करो फिर नई मियो भी कहती है कि मुझे भी human बनने में इतना आप interest नहीं रहा यह जो होती है यह actual में teacher के cat होती है मियो उस teacher से बात नहीं करती तो उस teacher को बहुत ही बुरा लगता है फिर इस cat ने decide क्या होता है कि अगर वो मियो के face में आ जाए मियो बन जाए तो उस teacher को मियो का प्यार दे सकती है पर अब वो teacher बहुत ही दुखी होती है उसे उसकी cat फिर से वापस जाए होती है इसलिए यह अब मियो बनी होई cat जो होती है वो मियो से कहती है यह मैं भी human बनना नहीं चाहती है मैं भी फिर से cat बनना चाहती हो पर उन्हें अब problem होता है मियो जो होती है उसके life दो हिस्सों में बढ़ चुकी होती है एक ये cat के पास होता है और जो cat man था उसके पास उसके half life है फिर ये teacher की cat उसे guide करती है वो कहती है ये जो way है इस way से तुम जाओ ये grade velvet की तरह एक way होता है hill पर वो आ जाती है ये जो hill होती है ये एक नए world का रस्ता होती है ये जो teacher की cat होती है उसे ये भी कहती है तुमारे पास बहुत ही कम समय है आज रात में cat का जो world होता है उस world में एक बड़ा सट्री होता है वहाँ वो tree फिर से जाग जाने वाला होता है और वो जाग गया तो हमेशा के लिए meo cat ही बन जाएगी फिर meo उस way को देखती है cat के world में वो बहुच जाती है फिर next scene में हम देखते है कि teacher की जो cat होती है उसे hero को call आता है ये दोनो festival में जाने वाले होते है जब वे घर से निकलती है तब teacher उसे मिलती है ये teacher बहुत ही sad होती है क्योंकि अब उसे अपनी cat नहीं मिल रही उसकी cat फिर as a meo उसे कहती है कि वो तुमसे बहुत ही प्यार कर देथी तुमारी cat तुमारी लिए बहुत ही care करती है वो तुमारी company को बहुत ही पसंद करती है वो as a human उसे अब last बार बात करी कि क्योंकि वो face a cat बनने वाली है इसलिए वो ये सब उसे कहे कर चली जाती है जब ये teacher की cat hero के पास आती है तब hero को सब सच्चा ही वो बता देती है hero को भी इस पर बिली होता है क्योंकि उस cat का और Mio का दोनों का smell same था तो उसे cat के world में लेकर आती है Mio भी वहा होती है और Mio उस cat आदमी को ढून रही होती है वो वहा सब लोगों से पूछ रही होती है कि वो cat man कहा है पर किसी को भी पता नहीं होता फिर एक cat उसे ढून ले थी है उसे बोलती है क्या तुम human हो फिर वो उसे बार में लेकर आती है यह जो बार होता है इसमें पहले सब human थे और फिर वो cat बन चुके है इन सब को अब बहुत ही regret हो रही होती है कि वो cat बन गए है वो अपनी responsibilities से भाग रहे थे इस वज़े से वो cat बने थे वो उसे समझाते है वो मियो को कहते है कि तुमारे पास अभी भी बहुत life है तुम सब कुछ ठिक कर सकती हो मियो भी अब चाहती है कि वो human बन सके तो यह उन्हें कहती है वो भी अब उसे फिर से human बनने के लिए help करना चाहते है टीचर की cat और हिरो दो उस पेड़ के पास आ जाते है वहाँ आने के बाद cat man वहाता है वो एक mask लेता है और hero 2 के ऊपर चाड़ा देता है इस hero 2 के हाथ cat जिसे बन जाते है वो वहाँ hero 2 और डीचर की cat को दोनों को बन करकर वहाँ से चला जाता है मियो को पता चलता है हिरो दो उसे ढूनने के लिए आया है यह सुनकर वो बहुत एकसारेट होती है और उसे बचाने के लिए आजाती है जहाँ पर हिरो दो बन होता है वहाँ से उसे वो बचाती है और बाहर निकाल लेती है तब ही यह कैड मैन वहाता है और Mio को पकड़ लेता है उसे लेकर वो जा रहा होता है पर Mio sleep हो जाती है Mio Hero दो के पास जाती है Hero दो भी उसे देखता है और बड़े से एक रोफे से वो खूज जाता है उसके पास वो आ जाता है वो उसे कहता है कि हमेशा से तुम मुझे help कर रही थी माले होते है यह उसे बोलते है कि प्लीज ऐसा मत करो हम दोनों को फिर से human होने दो यह फिर इस cat man से जगड लेते है Mio अब try करती है कि फिर से वो human बन पाए उसके पास मास भी आ जाता है वो जब try करती है तो वो बन नहीं पाती उसके मन में अभी भी doubt होता है कि वो अगर human बन पाए तो फिर से वो अपने relationship को सही नहीं कर पाएगी hero तो उस cat man से जगडा करता है वो जो cat man होता है अब Mio से उसकी soul निकाल रहा होता है उसकी human soul वो निकाल रहा होता है तब ही उससे वो छीन लेता है एक crystal के रूप में बन जाती है अब यह जो cat man होता है उन पर भारी बढ़ रहा होता है पर Mio ने जो नए friends बनाए थे जो पहले human थे और cats बन चुकी है वो उन्हें help करने के लिए आ जाते है वो cat man को जगड लेते है और उसे हरा देते है अब hero दो Mio से कहता है यह मैं तुमसे प्यार करता हो मुझे तुम कैसी हो यह जान लेना है उसे अपने दिलगा इजहार करता है उसके बाद Mio को अब यकिन हो जाता है कि उसे human बनना है और अपने relationship को वो अच्छा कर सकती है यह सब लोग फिर से human world में आ जाते है वो अपने mask ट्राइ करते है फिर से वो अपने रूप में आ जाते है Mio फिर से human बन चुकी है जो teacher यह cat थी वो फिर से cat बन चुकी है Mio और hero 2 एक दूसरे खाट पकड़ते है और यही है movie खतम हो जाती है Movie के end में credit जब रोल होते है तो मैं दिखता है कि teacher को उसकी cat मिल गई है वो happy है Hero 2 और Mio भी एक दूसरे के pair में है और वो भी happy है Hero 2 के लिए उसकी जो friend थी जो हमेशा उसका carry करती थी वो भी उसके लिए बहुत ही खुश है यह सब एक happy note पर यह movie end हो जाती है बहुत ही अच्छी एक new theme इस movie में हमें introduce हुई है बहुत ही सही movie है अगर आपको वक्त मिले तो ज़रूर इससे देखना अगर आपको एक movie अच्छी लगी होगी तो please इस video को like कर दीजे मैं ऐसे movies लेकर आता रहता हूँ तो इसलिए आप इस channel को subscribe कर दीजे bell notification icon भी दबा दीजेगा यानि कि आपको सब movies आती रहे हम फिर से मिलेंगे एक नई movie के साथ तब तक के लिए thank you और आप अपने आपका खयाल रखिये